महत्मा बुद्ध की सिक्षाओं और नैतिक द्रिष्ट कोन के आधार पर जो ब्यक्ति अपनी बातों से मुकर जाता है या जूट बोलता है उसका अंत संतोजनक नहीं होता। बुद्ध ने सत्य इमानदारी और नैतिकता को जीवन के महत्तो पूर अंगों के रुप में माना है। जो ब्यक्ति अपनी बात से मुकरता है या जूट बोलता है वा विश्वास और संबंधों को खराब करता है। इसके परिणाम सरुक उसे सामाजिक, मानसिक और आत्मिक कठनाईयों का सामना करना पड़ता है। ऐसा ब्यक्ति दूसरों का विश्वास हो देता है और उसे उस कर्म के लिए बुरा परिणाम मिलता है। या सिद्धान कर्म से भी चुड़ा हुआ है। जैसे कर्म करोगे वैसा परिणाम मिलेगा। बुद्धी के अनुसार सच्चाई और नयतिकता का पालन करना ही दीर्ग कालिन सांति और संबर्ट का मार्ग है। जो लोग अपनी बात पर आडिक रहते हैं वे जीवन में इस्थाइत और सम्मान पाते हैं। जबकि जो अपने सब्दों से मुकरते हैं उन्हें अपने कर्मों का नकारत्मक परिणाम भुकतना पड़ता है। माहत्मा बुद्ध के द्रिष्ट कौन से संसार का सबसे बड़ा बलवान व्यक्ति होता है जो खुद पर विजय प्राप्त कर लेता है। बाहरी सक्ति वा दौलत या पत से बड़ी सक्ति आत्मनियंतर्ण मन की सांति और अपने अंदर के लालज घ्रणा और अज्यानता को पराजित करने में निहित होती है। बुद्ध ने कहा था। अपने आप पर विजय प्राप्त करना हजारों युद्धों को जीतने से बहुत पेतर है। इसका आर्थ ये है कि सच्ची सक्ति और बल आत्म ग्यान करुणा और आत्म नियंतर्ण में ही निहित होता है। करता है अजल को अबस्दा। करते हैं पारों कि साना आर्थ द्वान Igrew मत.' करता है